आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशीफल आप देख रहे हैं तो दिस्क्रिप्शन में आज के धमशिक्षा पंचांग का लिंक दिया हुआ है वहां जाकर आप आज का पंचांग विस्तार पूर्ग जान सकते हैं एक एक मोहरतो गयम जान सकते हैं आज के संपूर्ण राशीफल का वीडियो अगर आपको पसंद आयते वीडियो को लाइक देजोर करें साथी कमेंट बक्स में जय मतादी जोलिक हैं मित्रों आज के राशीफल की चार्चा करें इससे पहले आए एक नजर आज के गरहों के स्थिती पर नजर डालते हैं आज मंगल मेश राशी में, गुरु रिस राशी में, सूरी, सुक्र, बुध्ध, ती नवकसाथ मित्रों राशी में, केतु कन्य राशी में, शनी कुम राशी में, राहू, चंदर्मा एक साथ मीन राशी में आज विराजित हैं कुम रासीम चंद्रमा आज सुभा के 6 बज कर 28 मिन तक ही रहेंगे तो उपान चंद्रमा का मीन रासी में ही प्रवेस है पूरे दिन चंद्रमा मीन रासी में ही है तो रासी फल भी हम आज का मीन रासी के साब से जानेंगे भानी निश्ची तोर पर रखनी चाहिए। आज आपको संतान के तरफ से खुसी हो सकती है, परिवार में साकारत्मक वातावरन इसकान बनेगा। किसी पुरानी समस्या का अंदवी संभव है। आपके आत्मिस्वास में कमी आ सकती है, साथ ही अपने वानी पर नियंतन रखें क्योंकि आज आपके लराई जहरे के योग भी बन रहे हैं। आपके सिनियर आपको किसी काम को लेकर आज उकसा सकते हैं, धहरी से काम ने या एक सोची समझी साजिस भी आपके खिलाब हो सकती है। बात किंगे व्यापार और धनकी, तो आज आपको व्यापार में हानी का सा को किल सकते हैं विद्यार्थी बीद्यार्थि की बात कर दो है। के लिए लाब्दाइक सिधी हो सकता है जो जातक हाइ ब्लेट्बलेटी सर डाइबिटीज या दिल के रोगी है। उन्हें अपना ध्यान विशे स्तौरब रखना चाहिए। प्रेम समंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी को कम समय दे पाएंगे। उन्हें समय देने का प्रयास करें। उनकी भावनाओं के कदर करें। इससे आपके प्रेम समंधों में मिठा होगी। प्यार के जहार करने के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आज के दूद या दूद से बनीवे चीयां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा। आपके लिए आज का सुबरंग नीलारंग लकी नमर चार रहेगा। बात करेंगे वरिशासी की। भी नया कारी करने के लिए पेरीद भी रहेंगे और इस नए कारी में आपको सफलता भी मिलेगी। नए लोगों से मिलना और दोस्ती होना संभव है। आपको आज कुछ पारिवारिक समस्या का सामना भी करना पर सकता है। लेकिन अगर आप अपनी बुद्धी का इस्तेमा करेंगे तो पारिवारिक समस्या सुधारने में वियापको सफलता मिलेगी। आज आपके धैरियों में कवी आ सकती है। जिसके करन आपके कारी पने विब भी बिगर सकते हैं। तो अपने धैरी पर नियंतन रखें। व्यापार और धनं की बात कर आपैर आज आप अपने कोई बहुत जोरतमन्द व्यक्ति ना हो तो उसे पैसे का उधार ना दें क्योंकि ऐसे पैसे आपके डूब सकते हैं विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज के नच्छा रहने वाल है आज आप अपने पढ़ाई के लिए अनकूल इस्तिति का अनभव करे प्रेम समंद की बात के छोटी छोटी बातों को लेकर आप अपने जीवन साथी साज उलत सकते हैं एक दूसरे से वाद व्याद की इस्तिति उत्पन हो सकती है लेकिन यह सब होने के बाबजूत आपके रिष्ते मधूर बने रहेंगे जीवन साथी या प्रेमी पेमी का के सा में बिताएं इससे आपके प्रेम समंद अच्छे बनेंगे आज किन चांदी के बरतन में खीर खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबंग हरा रंग लकी नमर तीन रहने वाला है बात करेंगे मिथुन रासी की मिथुन रासीम चंदरमा दस्वें इस्थान में विराजित हैं जिसके प्रसुप आज आपके कारी छेत्र में आपको सम्मान की प्राप्ति होगी आप जो भी काम करते हैं उसमें आपको प्रोत्साहन मिल सकता है आपके प्रतिद्वंदियों को परास्त करने में आपको सफलता की प्राप्ति होगी आपके घर क आज आप व्यास्त रह सकते हैं भगवान के परती आपकी आस्था बरहेगी लेकिन संतान के तरफ से थोड़ी चिंत आपको अज रह सकती है तो अपने संतान का ध्यान रखें आज घर में कलह का माहौल भी बन सकता है आज आप आत्मिस्वास से भरपूर रहेंगे परन्तु प अपने सहकर्वियों से चुनोती मिल सकती है आज आपके खर्चे भी ज़्यादा हो सकते हैं तो अपने फिजूल खर्चों पे नियंतन जोड़ रखें विद्यार्थी की बातकेत आज आपके मित्र आपका ध्यान परहाई से भठका सकते हैं मुआल फोन में ज़्यादा समय बरबात ना करें अपने परहाई पर ध्यान दें स्वास्त की बातकेत आज आपको अपने स्वास्त के परती सजेत रहना चाहिए कोई पुराने विमारी आपको आज परिशान कर सकती है कुछ जातकों को जोरों का दर्द परिशान कर सकता है तो हलका व्यायाम करना आपके ल रहेगा आपके लिए आज का सुपरंग फिरोजी रंग लकी नमर आठ रहने वाला है बात कोंगे अब करक्रासी की करक्रासी में चंदमान आज नौवे इस्थान में विराजित है जिसके फ्लसुप आज आप अपने बातों को समाज में अच्छे धंग से रख पाएंगे जिस कारी कारियों से आपको लाब मिलेगा आज आपको आपके मित्रों का सहियोग भी प्राप्थ होगा आज आप मानसिक सांति का अनभव करेंगे लेकिन कुछ जातक किसी अज्ञात भाय से आज परिसान भी रह सकते है व्यापार और धनकी बात कर चाहे व्यापार करते हो जॉ प्रफिस कर सकते हैं लेकिन व्यापार में आपकी स्थिती अच्छी बनी रहेगी। जिन जातकों को मकान या गारी की तलास है उनकी तलास पूरी हो सकती है। जुरा तक नोकरी कर रहे हैं उनके लिए आज की अच्छा रहने वाला है। औफिस में कोई नए जिमेदारी आपको दी जा सकती है। आपके ट्रांसफर होने की योग भी बन रहे हैं। विद्यार्थी की बातकाट विद्यार्थियों के लिए आज की अच्छा रहने वाला है। उन्हें भी सफलता मिल सकती है। स्वास्त की बात करत आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है। मानसिक सांती का अनभव भी करेंगे। प्रेम समंध की बात करत प्रेम समंधों को सुद्रिट बनाने के लिए। आज अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं। इससे आपको उचा और अपने जीवन साथी को नीचा दिखाने की कोशिस तो बिल्कुल भी भूल करना करें। इससे वाद व्याद के स्थिति उत्पन हो सकती है। जिन और विवाही जातकों को साथी की तलास से उनकी खोज पूरी हो सकती है। आज किन दूद या दूद से बनी विचीए खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा। आपके लिए आज का सुबरंग खा की कलर लकी नमर छे रहने वाला है। बात केंगे सिंग रासी की। सिंग रासीम चंदरमा आठमें स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज आज आपको परिवार जनों का साथ मिलेगा। खास करके बड़े भाई बानों से। माता पिता से भी कुछ आर्थिक सहयोग आपको मिल सकता है। परिवार की सुक्सानती का माहौल बना रहेगा जिसके फ्रसुप घर में साकरतमकता भी रहेगी। लेकिन आपके लिए आज लराई जगरे की योग बन रहें तो आपको सबसे अच्छे समन्द बना के रखने का परियास करना चाहिए। खास करके सगे समन्दियों से परोशियों से। किनी किनी जातकों को कोई अच्छा दोस्त भी मिल सकता है लेकिन किसी नए पर भरोशा करने से पहले उसकी जाँच जोड़ करें। आज आपके जिद्दी रवये की वएसे आपको कुछ नुकसान हो सकता है तो कल्पनाओं के पीछे ना दो रहें। सोच समझकर ही काम लें। अगर अपने पिता और धंगुरु की सला से किसी कारी को करेंगे तो उसमें आपको सफलता भी मिलेगी। व्यापार और धंगी बातकर आज आपको व्यापार में करी चुनोतियों का सामना करना पर सकता है। लेकि इस चुनोति से घबराएं नहीं बलकि इसका सामना डटकर करें। आज किसी से पैसे उधार लेने से बिलकुल बचें। आज करज लिएगे पैसे आप जल्दी से चुकान नहीं पाएंगे जुदा तक नौकरी कर रहें उनके सहकर्मियों के साथ उनके समद भी गर सकते हैं आज आपके सहकर्मी आपके बड़े पर्तितंदी भी सावित हो सकते हैं इससे बचने के लिए अपने सीनिय के सामने अपने आपको अच्छे से परजेंट करें आज आपके खर्चों में भी विर्दी होगी विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज करें सामाने रहने वाला है अपने समय को बरबाद करने से बचें समय का एक एक पल महतपूर्ण है उस पल का लाब जो उठावें अभी अपना ध्यान सिर्फ परसिफ अपने पढ़ाई परी लगावें स्वास्त की बात के आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाल है लेकिन आपको अपने स्वास्त का ध्यान रखना चाहिए तले, भूने और मसाईदार खानों से दूर रहना चाहिए प्रेम समंद की बात के जीवन साथी से हलकी नोगजों के बाद अच्छे समंद भी बनेंगे आपको कोई पार्टनर भी आज मिल सकता है लेकिन पार्टनर का चुनाओ करने में साब्धानी बरते हैं प्यार के जहर करने साथ बचे हैं आज के जुर अपने खाद्य पदात में सामिल करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुम्रंग हरारंग लकी नमर 3 रहने वाला है बात करेंगे अप कन्या रासी की कन्यारासीम चंद्रमा आज साथवी अस्थान में विराजित है जिसके प्रसुब आज आप अपनी बातों को समाज में मजबूती के साथ रख पाएंगे आपके बच्चों के साथ आपका समय अच्छा बीतेगा काई माइनों में आज के नपके लिए चुनोतियों सुभरा रह सकता है आज अगर आपको जीवन का कोई बड़ा फैसला लेना हो तो किसी अनभवी लोगों की सलाह जोड़ ले आपके मन में आज कोई नकारतमक विचार आ सकते हैं जिससे आपका कारी भी प्रभावित हो सकता है आज आपकी बोली गई बातों को आपके परतीतंद्यों दोरा तोर मोर का पेश किया जा सकता है तो कुछ भी बोलते समिछ साब्धानी बढ़ते हैं किनी-किनी जातकों के उनके पिता के साथ समन भिगर सकते हैं तो यहाँ पर आपको सब्धने निश्ची तोर पर बरतनी चाहिए। आज अगर घर से अपने बड़े का सिर्वाद लेकर किसी काम के लिए निकलेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। ओफिस या व्यापार में आपके सहकर्मियों के साथ आपका दिन अच्छा बीतेगा। व्यापार और धनकी बात के तो व्यापार के दिश्टी से आज की आपके लिए अच्छा रहने वाला है। जो दो तक व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाभ हो सकता है। समान व्यापारियों के बीच आपकी परतिष्ठा बढ़ेगी, आवेश्चता होने पर आपके भाई बहनों से आपको आर्थिक मदद भी मिल सकती है नोकरी करने वाई जात्कों के लिए भी आज की नच्छा रहने वाला है ओफिस में सहकरिमी और सीनियर के बीच आपका मान समान बढ़ेगा बात के विद्यार्थी की, आपको आज लक्ष की प्राप्ति के लिए जदा मेहनत करने की आवेश्चता है जदा मेहनत करेंगे तो ही आपको सफलता की प्राप्ति होगी तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बेलकुल न रखें स्वास्त की बात के स्वास्त के दिख्ष्टी से कुल मिला के आज के आपके लिए अच्छा रहने वाला है किनी किनी जात्कों को किसी प्रकार के चिंता रह सकती है प्रेम समन्त की बात के तो विवाहित जात्कों को जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा जुवा तक और विवाहित है उन्हें कोई नया पार्टनर भी अज मिल सकता है आज किन तांबे के बरतن में पानी पीते हैं तबके लिए शुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रन्सुनारा रग लगी नमर रहेगा 7 बात करने तुलारासी की तुलारसिम चंद्रमा छटे स्थान में विराजित हैं जिसके प्रसुब आज आपकी कारियों के दिखता रहेगी कारी छित में परिवर्तन का मन भी आपका हो सकता है आज आप अपनी वानी की मधूरता से बहुत सारी कारियों को लिप्टा सकते हैं अगर आप अपनी वानी पे अंकुस नहीं लगाएंगे तो बहुत सारी लोगों के आकरोस का सामना आपको करना पर सकता है सासन और सत्ता के लोगों से कुछ सहयोग आपको मिल सकता है आपके परिवार की परतिष्ठा बढ़ेगी अगर कुछ नया कारी आरम करना चाहते हैं तो उसमें कुछ समस्या उत्पन हो सकती है मन में किसी प्रकार की चिंता भी रह सकती है व्यापार और धन की बात करें तो अगर कहीं आपके पैसे बकाया हैं तो वहां से पैसे वसूली की पूरी संभावना बन रही है। पिछले कर्ज को आप चुका पाएंगे। व्यापार में अगर कुछ लंबे समय से दिक्कतें चली आ रही है। तो उसे खत्म करना अब आती आवस्यक हो गया है। वरना इसे बहुत ज़्यादा हानी का सामना करना पर सकता है। विद्यार्थी की बातके आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा लेकिन सफलता की प्राप्ति के लिए आपको और भी ज़्यादा महनत करने की जौरत है। तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमें बिलकुल न रखें। स्वास्त की बात के जिन जात्कों को जोनो का दर्द ये गठिया से समंधित समस्या रहती है। उन्हें थोड़े परिसानी का सामना करना पर सकता है। आज आपको तनावपूर्ण वातावरन में रहने की सला बिलकुल भी नहीं दी जा रही है। विश्ची करासीम चंद्रमा पांच में स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज आपको कई परकार के परिसानियों से मुक्ति मिल सकती है। कलात्मक कारियों में आपके रूशी बढ़ेगी, आपके व्यक्तित में सकारत्मक बदलाव आ सकता है। आज अपनी माता के साथ कुछ समय जोर बिताएं और उनकी मन इस्थिति को समझें, इससे आपको असी मन की सांती प्राप्त होगी। यदि आप साधी सुधा हैं, तो आपके सोसुलाल पक्से से किसी के साथ वाद वाद हो सकते हैं, तो यहाँ पर आपको साधने बढ़तनी चाहिए। आज आप अपने बच्चों की परहाई को लेकर चिंतित रह सकते हैं इसके लिए आपको अपने बच्चों की परहाई में रुची समझनी होगी बच्चों को उनके केरियर के परती प्रेरीद भी करें व्यापार और धन की बात करें तो व्यापारियों के लिए आज की न अच्छा रहने वाल है आपके आत्मि स्वास में ब्रदी होगी, जिसका फाइदा आपको भी व्यापार में मिलेगा। आज किसी जुरत्मन्त ब्रक्ति को धन का धान ज़रू करें, नौकरी करने वाले जात्कों के लिए भी आज के न अच्छा रहने वाल है। नौकरी में परिवर्तन करने का मन भी आपका हो सकता है, कुछ जात्कों को सटे बाजी वगर ऐसे, आज लाव भी हो सकता है। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों का मन जंचल रहेगा, अपने आपको सोचल मीडिया और मोगाल फोन से थार दूर रखें, अब आपको अपने केरियर के परती सचेत हो जाना चाहिए। स्वास्त की बात करें, आज आपको किसी प्रकार के चिंता रह सकती है, मन असांत भी रहेगा, जूरा तक पहले से बिमार है, उन्हें अपने स्वास्त का ज़्याद ध्यान रखना चाहिए। प्रेम समन्द की बात करें, तो आज आप जीवन साथी को समय देपाएंगे। आपको यहां से नुकसान हो सकता है, आपके दोस्तों के साथ अच्छे समन्द बना के रखने का आपको प्रियास करना चाहिए, उनसे लराई जहरे की संभावना बन रही है। सांती से गर काम लेंगे तो आपके बहुत सारे कारी बन भी सकते हैं, अपने लगन और आत्मिस्वास से आप अपने कारीयों को बहतर धंक से कर पाएंगे। जुदा तक मीडिया से जुरे हुए हैं, उनके लिए आज के नच्छा रहने वाला है। विद्यार्थी की बातकेट विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सिक्छा के छेतर में सुब फलों की प्राप्ती होगी तो डटकर बेहनत करें। आज के इन मसुर की दाल खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आज का सुब रंग के सरिया रहें। लकिन नम्मर आठ रहने वाला है। बात केंगे मकर रासिगी। मकर रासिम चंद्रमा तीसे स्थान में विराजित है। जिसके फ्रसुप आज आपको आपके छोटे भाई बहनों का सहयोग। प्राप्त होगा। इससे आपको जीवन में फाइदा होगा। आपके पिता या उच्चे दिकारियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा। सामाजिक कारियों में आपके रुची बनी रहेगी। मन में नेने विचाराएंगे इन विचारों को सहेच कर अपने जीवन में आगे बनें। स्वाधिष्ट भोजन का अनन्द ठापाएंगे परिवार के साथ किसी धार्मिक यात्रा पे जाने के या धार्मिक कारी करने के अवसर प्राप्त हो सकते हैं आज किसी गलत फ्यामी के कारण आपके और आपके प्रिये जनों के बीच लराई हो सकती है तो यहाँ पे साथानी भी बढ़ते हैं व्यापार और धन की बातके आज आपके केरियर में सफलता की प्राप्ती होगी आज आप अपने विरुधियों पर विजय प्राप्त कर पाएंगे आर्थिक मामलों में सफलता की प्राप्ती होगी परिवार के किसी वक्ती साब को धनलाब भी हो सकता है जूरा तक नोकरी करते हैं उनको आफिस में ऐसे लोगों से साब्धान रहना चाहिए जो उनके दोस्तों हैं लेकिन उनकी चबी विकारने की कोशिस करते रहते हैं विद्यार्थी की बात के तो आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है चुस्ती और फूर्ती का अनभव करेंगे लेकिन आपको मौसमी विवारियों सा सचेत भी रहना चाहिए मौसमी विवारियां किनिकनी जातकों को परेशान कर सकती है प्रेम समन्द की बात के तो आज आप जीवन साथी के साथ समय विताएं इससे आपको और आपके जीवन साथी को दोनों को अच्छा महसूस होगा आज के इंचांदी के बरतन में भूजन करेंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रम गुलावी रंग लकी नमर दो रहने वाला है बात केंगे कुमरासिगी कुमरासिम चंद्रमा दूसरे स्थान में विराजित है जिसके प्रसुब आज आपका मन आत्मी स्वास से भरपूर रहेगा लेकिन मन में नकारत्मक विचार भी आ सकते हैं छोटी मोटी परेशानिया आएंगी उन परेशानियों पर विजय प्राप्त करने की कोशिस करें कुछ नई विचार आपके लिए फायदे मन भी साबित हो सकते हैं आज अगर आप किसी की मदद करते हैं तो उसका फायदा आपको भी कहिना कहिन मीलेगा बिना जांच परता लिए किसी व्यविसाय या कानूनी दस्तावेज पर हस्ताक चर्तों बिल्कुल भी न करें इससे आप मुस्किलों में आगे चलकर परसकते हैं व्यापार औधन की बात कि आज आपको व्यापार में लाब होगा व्यापार में जो भी आपके परतिधंदी हैं उन पर आप विज़े प्राप्ट कर सकते हैं जूरा तक नोकरी कर रहे हैं उनके लिए आज के अच्छा रहने वाला है आपके senior या boss आपके कारी से प्रभावित हो सकते हैं लेकिन आपको सलाह दी जाती है कि अपने boss के सामने खुद की पैर भी ना करें इससे negative प्रभाव पड़ सकता है विद्यार्थी की बात के प्रत्युकता परिष्छा की तैयारी करने वाली विद्यार्थी अपने दिड़ इच्छा सकती से लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं तो अपने पढ़ाई पर ध्यान दें स्वास्त की बात के आज आपको मौसमी विवानियों को लेकर सतरक्ता रखनी चाहिए आपकी सारेरिक और मांसिक विवानी की जर आज़ा दुख हो सकता आपका व्यायाम करें खुली हवा में टालें आपके स्वास्त के लिए अच्छा रहने वाला है प्रेम समन की बात के अपनी बाते हैं अपने जीवन साथी पर थोपने से आज कल्ह की स्थिति उत्पन हो सकती है अपने जीवन साथी को बड़ावर का अधिकार दें इससे आपके समन मधूर बने रहेंगे आज की इन हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग आसमानी रंग लगी नमर बारा रहने वाला है बात करेंगे मीन रासिकी मीन रासिम चंद्रमा आज पर्थामस्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज आपको आपके दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा आज कोई भी निर्ने भावकता वसनाले ऐसे निर्नेयों से आप परिसानी में पर सकते हैं बेरोजगार जातकों को रोजगार की प्राप्ती होगी आपको आज भागे का साथ भी मिलेगा परिवार के किनी दो सदस्यों के बीच मनमोटा और बढ़ सकता है मगर आज पूरे परिवार के साथ किसी धार्मी कारे के योग भी बन सकते हैं आज आपको आपके सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा लेकिन ध्यान रहे वह आपके काम का केड़िट भी लेने का प्रियास करेंगे आज किसी सुनी सुनाई बातों पर आँख मूंद कर भरसा ना करें सचाई को परखें तब ही आगे बढ़ें व्यापार औधन की बात केड़ व्यापारियों को आज कोई भी निरने बहुती सोच समझ कर लेना चाहिए किसी अचानक साय चुनोतियों का सामनाप को करना पर सकता है तो उसके लिए पहले से ही सचेत रहें अगर कहीं निवेस करने का मन बना रहें एक बार अनभवी लोगों की सलाह जोड़ लें कज लेने से बिलकुल बचें विद्यार्थी की बात के तो आज आपका मन परहाई में लगेगा आप जिस लक्ष की प्राप्ति चाहते हैं उसके लिए अच्छी योजना बनाकर करी मेनत करें सफलता मिलेगी आपको स्वास्त की बात के तो आज आपको अपने स्वास्त के परति सजेत रहना चाहिए जिन जातकों को हाई ये लोग बेट परेसर की सिकायत रहती है वह आज अच्छा महसूस करेंगे प्रेम समन्द की बात के तो आज आज आपके जीवन साथी के साथ आपकी नोगजों भी हो सकती है बात में सब कुछ ठीक भी हो जाएगा और विवाहित जातक प्रेम समन्द में कोई भी नयारिस्ता बनाने से पहले आज सामने वाले को जोर परखे आज आपके प्रेम समन्द में किसी परकार की चिंता उत्पन हो सकती है आज किन केला खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग हारा रंग लगी निम्मर रहने वाला है साथ तो मित्रा ये तो था आज का संपून रासी फल अलकल के संपून रासी फल करें जोरी रहें द्रम सिक्षा के साथ और देखते रहें द्रम सिक्षा जै मात दी